हेलो दोस्तो गुड मॉनिंग नमस्ते प्रणाम आप सभी को और फिर से बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल सज्वान व्लोग में तो दोस्तो आज के व्लोग के सुरवात हो रही है सुभा के 10 बजे से और आज है सावन का लास सोमवार तो अभी हमारी घर पे पूजा पाढ़ भी हो चुका है और अभी हम जा रहे हैं अपने गाउं के मंदिर में माचंडिका और तुंगेश्वर भगवान के मंदिर में तो वहाँ पे भी पूजा पाढ़ करेंगे और आप लोगों को भी दर्सन कराएंगे तो उससे पहले न मैं आपको आज का मौसम दिखाती हूं रात से लगातार बारिस आने पे लगी भी है और अभी भी हलकी हलकी बुंदा बांधी होई रही है तो कुछ इस तरह के हाल है आज मौसम के पहाड़ों पे कुहरा लगा हुआ है और हलकी हलकी बारिस अभी भी आई आती पहल मंस्त शणोस सब करते हों सब उब मस्त रहें और यहां पर चाची और दीड घलु तो दोस्तों नमस्ते को आप सबीकों आप लाइए बैंज बूत आप लोगों के देर मनत मांगे आप लीए विल्गुल दोस्तों यह दोने थाली पकड रही है सिंगर के और मेरे थाली वहां दुकान बेक्ट्वू कि में उहां दुकान बैक्ट्टै नें फिर वा तुस्त मुझसर पुरा कोई नहीं होगा और वहां पे हमारे दूसरी चाची भी है हेलो तो चलते हैं मंदिर में भी दर्शन कर आते हैं आप लोगों को भी हम भे टाद ज्रत्वाजय नहीं होगा होगी का अउसर गुए वजगा हैं मंदिर में र daí तो दोस्तों अभी मंदिर से पूजा करके भी आगे हैं और भगवान जी को जल भी चड़ा दिया है लगाती प्राति में हमारी अ करने के लिए हमारी चोटी भएन कोकीला यह हमारी बहुत स्वानी है यह देखो स्वानी सुंदर सुसील कन्या कोई वर होगा इसके लिए तो जरूर मैसेज करना तो अभी अमिशा और में आरके हैं अपनी कमली को और काली को घास डालने के लिए क्योंकि वरत हमारा है उनका नहीं है तो इसलिए उनको घास देने के लिए आ रह तो कल इधर ही पर वाग आ रखा था और जो यह चीमी का लगला है यह देखो यह पूरी बेल उसने नीचे डाड़ के यहीं से भागा होगा नो तो यहीं पर कल हला हो रहा था कि बागे वो बागे पर देख लो बागे पर उस तरह में पानी के रिया रखी जारे में तो तो दोस्तों मंदिर के सामने किर्दन हो रहा है और यहां पर हमें हमारे प्यारे प्यारे सब्सक्राइबर मिल गए है लो बहुत जादा एक्साइटे थे व्लॉग में आने के लिए हैं सच में दिल से इतना हो रहा है कि क्या करूं में उस्ता ऐसी मजा कर रहे हैं हम लोग बहुत जादा अच्छा लागा इन से मिलके और फोटा खिचाने के लिए बोले थे कफसे बिलकुल इसलिए हम लोग उनके स सब कुछ है दूद है पती है तो दोस्तों यहां पर और भी सब्सक्राइबर मिलके हमको कंडा गाउं से हेलो सब लोग आजकल मंदिर में आरख हैं दर्सन करने के लिए सब्सक्राइबर मिलने आते हैं गाउं में बहुत अच्छा लगता है जब आप लोग ऐसे मिलने आ तो आप लोग का प्यार देखने को मिलता है दोस्तों मंदिर में तो अभी किर्टन भजन चली रहा है तो लगभग बजगी था तो मुझे घर आना था अनमोल के लिए खाना बनाने के लिए तो अभी मेरी डाल बन चुकिया थोड़ेर में चावल पी चड़ाओं तो अभी सामके लगभग साड़े पांच बज रहे हैं और हमेशा की तरह आज भी हम लोग रोड पर आ रहे हैं गूमने के लिए और आज हम जल्दी आगे थे पांच बज़े आगे थे और साड़े पांच बज़े लगभग हम घर जा रहे हैं क्योंकि रात का खाना ही बनाना आज वरात है तो बहुत सारी चीज़े बनानी पड़ दोष्ञण खती चलते हैं घर पर वरद की तैयारी करतें साम को तो दूस्तों यहां पी च्छोटे बच्चे गेम खेल रहे थे यह है पहा準備 लेगेम हां हमारे इंग क्या पकिलया हैं यह क्या बोलते हमारे घंष टर रह करा हमारे होताइए things लाइन में पाओं पड़ेगा सिधे आउट तो ये बच्चे लोग खेल रहे हैं यहां पर तो बच्पन में इतना खेलते थे न सही में ये गेम बहुत फेवरेट हुआ करता था मारे गेम देखो लाइन में पढ़ना चाहिए उपर देखना है बस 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 चलो ए हाई बोला है कि अब दोस्तों अबी साड़ेचे हो रहा है और अभी मेरा खाना बनने लग गया है इसमें बन रही है सबजी और इसमें डाल भी उबल गी है तो थोड़े-देर में दाल में भी तड़का लगाऊंगी ये वही वाले टमाटरे जो कल ममी दिखा रही थी न तो इसका तड़ अब गाऊंगी थोड़े में दाल में और उजाला देखो अभी इतना उजाला है और मेरा खाना बनना इस्टार्ट हो गया है तो दोस्तों अभी रात के लगभग नौब ज़ गये हैं और अभी हमारा डिनर भी हो गया है और मैं वीडियो आईटिंग कर रहे थी तो को भी यहीं पर एंड कर देते हैं उमीद करते हैं आपको हमारा आज का व्लॉग पसंद आया होगा अगर पसंद आया है तो लाइक कमेंट शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तों मिलते हैं आपको नेक्ट इंटरेस्टिंग व्लॉग के साथ तब तक के लिए बाई ब कर दोस्तों कर दोस्तों